नमस्कार मैं हूं रच्छना और आज हम बात करने वाने हैं स्पेक्टेक्ल उल्लू आउल मतलब चश्मे वाले उल्लू के बारे में इसका नाम चश्मे वाला उल्लू इसकी सफेद चश्मे नुमा फ्रेम के रूप में उगे हुए पंखों की वज़े से पढ़ा है जो आखों रंग पिला और अंदर गहरा भूरा रंग होता है जो घूम नहीं सकती है इसलिए ये अपनी गर्दन घूमा सकता है 360 डिगरी पर दोनों तरफ से इसकी तश्तरी नुमा आखे चॉकलेटी भूरे रंग के पंखों से गिरी होती हैं और उसके बाद वो चश्मे जैसे सफेद पंख फ्रेम के रूप में उगाते हैं जो दिरे दिरे उगते हैं बचपन के पैदा होते ही ये पंख नहीं होते हैं बाद में उगते हैं दिरे दिरे ये छोटे कीडे मकोडे जो पेड के छालों के बीच में या जमीन पर मिलते हैं उनको खाकर जिबीत रहते हैं और साथ मे साउथ अमेरिका के बड़े मुचे रक्षों गने जंगलों में ये पाए जाते हैं इनके भी इंटेंजर्ड होने का कारण डीफोरेस्टिशन रहा है एक बार ये किसी जानवर को पकड़ लेता है तो उसके बाद में छोड़ता नहीं है इसके ग्रास बहुत पक्की होती है क्योंकि हम किसी चीज़ को एक बार पकड़ते हैं तो हमारे मसल्स में दर्द होने लगता है इमेडियेट जो हमारी कलाई के बाद की मसल्स होती है लेकिन इसके पंजो के आगे मसल्स नहीं होती है पंजो के आगे जो मोड होता है मतलब घुतना होता है उसके आगे ही मसल्स होती है तो नीचे मसल्स नहीं होने की वज़े से इसको बिल्कुल पेन नहीं होता और इसकी ग्रास्प और ज्यादा मजबूस हो जाती है इसके आँखें इसके सीर का दो तिहाई हिस्से में होती है अगर इनसान अपनी गर्दन को पूरा 360 डिग्री गुमाना चाहे तो शायद उसके गर्दन तूट जाएगी या फिर ब्लड वेसल्स ब्लोक होने की वज़े से वो खतम हो जाएगा लेकिन इस उल्लू के साथ ऐसा कैस नहीं होता है क्योंकि इसकी 14 नेक बांस होती है इनसान में साथ अडियां होती हैं गर्दन में लेकिन इस स्पेक्टेकल उल्लू में 14 होती है जिससे एक तरफ वो 270 डिग्री गुमता है तो एक तरफ की वेंस क्लोज हो जाती है उन अडियों के साले और दूसरी तरफ की उपन हो जाती है evenodel जिराफ में भी सात हड़िया होती है एक ऍलॉत की इस्पेसीज है उस में और इस उल्लो में इंशान से ज़ाद हड़िया होती है गरदन में रात को इसके आँखें गहरी दिखती है और जैसे जैसे सुरज उपर चुड़ता है वैसे वैसे हल्की दिखने लग जाती है अश्याद दोस्तों आपको चश्मेवाले उल्लू स्पेक्टेकल्ड हूल के बारे में जानकर मज़ाया होगा अगली बार किसी नहीं चीज़ के साथ मिलते हैं धन्यवाद